आगरा में गंगा जल तो आ गया लेकिन जर्णता की प्यास नहीं बुच पा रही है। आगरा में गया लेकिन जर्णता की प्यास नहीं बुच पा रही। आगरा में आ चुका है। लेकिन उसका वित्रण ठीक नहीं हो रहा। और वित्रण ना होने के अभाव में आगरा की जंता त्राही त्राही कर रही है। लाकार मचा हुआ है। और गंगा जल वेस्ट हो रहा यमना में जाके या कहीं से पाइप्लैन बस्ट होती हैं तो वहां से वेस्ट हो रहा है। इतना बड़ा प्रोजेक्ट और एतिहासिक आगरा के लिए प्रोजेक्ट उसका लाव जंता तक नहीं पहुँच रहा है। इसमें जल कल विभाग के अधिकारियों की लापरवाही और साजिश दौनों शामिल है। इसी संदर में मैं पताना चाहरा था कि जल कल विभाग से मैं दो साल पहले से कह रहा था कि गंगा जल आगरा में आने वाला है। 2016 से यह मैंने कहना शुरू किया था कि 2018 दिसम्बर तक गंगा जल आ जाएगा तो वर्तमान जो उनकी पे जल वित्रण की विभस्ता है उसको दुरुस्त कर लीजिए। नहीं तो दो बाते होंगी एक तो यह कि अगर हम उधारण के तोर पर बिशलरी खरीदें और गंदे गिलास में जनता को पेश करें वो उधारण बनेगा दूसरा जो आपकी दुरुस्त विवस्ताएं नहीं है वह जनता तक गंगा जल नहीं पहुँचा पाएंगी नमबर तो जो आधी अधूरी विवस्ताएं खड़ी हैं उनको पूरा कर लिए दो साल का समय है अभी जिससे जब आपके दरवाजे पर गंगा जल आ जाये तो उजनता के द्वार तक पहुँच सको हमारा काम था गंगा जल को जल संस्थान के द्वार तक लाना आगरा को 400 MLD पानी परड़ी की जरूरत है 375 MLD गंगा जल ही आ रहा है 200 MLD यमना का जल प्राप कर सकते हैं याने पानी इफरात में है अब जल कल विभाग के पास लेकिन वित्रण विवस्ता नहीं हो रही ठीक से वह है उसमें साजे शामिल है GM जल संस्थान और वहां के कुछ ठेकेदारों की ये कौकस है ये कौकस मिलकर इस सब विवस्ता को चौपट की हुए परेलाइस की हुए है मैंने मानी मुखमंतरी जी को इस वास से अवगत कराया है नगर प्रमुक्सचिव नगर विकास को अभी लखनू जाके अवगत कराया है कि ये सब चल रहा है इसको देखिए और को पीने के लिए साफ पानी मिलेगा पंजाब के सीरी टीवी के लिए आगरासी ब्रिज भूशन की रिपोर्ट